नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। बिहार सरकार ने एक बहुत बड़ा और गंभीर फैसला लिया है। उसने केंद्रीय चयन परिषद, जिसकी जिम्मेदारी बिहार पुलिस में सिपाही भर्ती कराने की होती है, उसके अध्यक्ष एसके सिंघल को हटा दिया है, पद से हटा दिया अचानक। आपको तो याद ही होगा कि इसी साल 1 अक्टूबर को सिपाही भर्ती की पहली परीक्षा हुई थी और उसके प्रश्न पत्र लीक हो गए थे। उसके बाद 7 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को भी परीक्षाएं होनी थी, लेकिन उसे स्थगित कर दिया गया और 1 अक्टूबर को जब ये प्रश्न पत्र लीक हुआ और इसको लेकर काफ़ी हंगामा हुआ, तो इसको भी रद्द कर दिया गया था। अब तीन महीने के बाद, लगभग तीन महीने होने जा रहे हैं, अचानक से राज्य सरकार का ये फैसला चौंकाता है और गंभीरता का अंदाज भी दिलाता है कि ये बात कितनी गंभीर है कि एसके सिंघल को अचानक हटा दिया गया। उनकी जगह पर 1990 बैच की आईपीएस अधिकारी शोभा होतकर को अध्यक्ष बनाया गया है। लेकिन एसके सिंघल को क्यों हटाया गया? क्या ये कोई गंभीर संकेत हैं? सिपाही भर्ती में जो आशंकाएं जताई जा रही थी, क्या ये वाकई सही साबित हो रही हैं? देखिए, आर्थिक अपराध इकाई इस मामले की जांच कर रही है और गंभीरता से जांच कर रही है। बहुत सारी टीमें लगी हुई, कहा जा रहा है कि 23 टीमें लगी हुई हैं इस पूरे जांच में और उसका नेतृत्व कर रहे हैं मानवजीत सिंह ढिल्लो, जो कि डीआईजी हैं। उनके बारे में तो आपको पता ही होगा, काफ़ी गंभीर और निष्पक्ष जांच करते हैं। तो क्या जांच में ऐसा कुछ सामने आ गया है अचानक सरकार के पास कि उसे एसके सिंघल को हटाने का अचानक फैसला लेना पड़ा? ये हम इसलिए कह रहे हैं कि 2022 में आपको याद होगा अक्टूबर के महीने में जिस प्रकार से एक व्यक्ति ने, अभिषेक अग्रवाल नामक व्यक्ति ने आईपीएस आदित्य कुमार के मामले में पटना हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनकर एसके सिंघल को फ़ोन किया करता था और उन्हें पता नहीं चला, बाद में पता चला जब मामला खुल गया तब।
और उस मामले में भी सरकार ने उनका काफ़ी बचाव किया। अगर कोई और होता तो उनको पद से जाना पड़ता, क्योंकि आप डीजीपी होके ये नहीं पकड़ पाए कि जो व्यक्ति आपको फोन कर रहा है पटना हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनके, तो फिर आप किस लिए? उस समय बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा कि भाई अब रिटायरमेंट का समय आ गया है उनका, कुछ ही दिन बचे हैं, चलने दीजिए। ठीक है, वो रिटायर भी हो गए 31 दिसंबर को 2022 में। लेकिन फिर 14 जनवरी 2023 को उनको ये महत्वपूर्ण पद दिया गया। महत्वपूर्ण मैं इसलिए कह रहा हूं कि इसी साल बाईस हजार मतलब इक्कीस हजार कुछ सिपाहियों की भर्ती बिहार पुलिस में होने की प्रक्रिया शुरू होने वाली थी। काफ़ी महत्वपूर्ण साल था ये। और आप तो जानते ही हैं कि सिपाही अगर बेहतर नहीं होंगे, क्योंकि पब्लिक के बीच तो उन्हें ही जाना पड़ता है, आईपीएस और बड़े-बड़े अधिकारी तो दफ्तरों में होते हैं, लेकिन पब्लिक डीलिंग इन सिपाहियों के द्वारा ही की जाती है। पब-, लोगों से मुलाकात, पब्लिक से मुलाकात सिपाही करते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है कि आप सिपाही कैसा चुनते हैं, सैनिक कैसा चुनते हैं, इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है आपके कानून व्यवस्था से लेकर तमाम जो व्यवस्थाएं हैं उसको देखा जाए तो। खैर, इसकी प्रक्रिया शुरू हुई और 1 अक्टूबर को परीक्षा भी थी। करीब 18 लाख अभ्यर्थी थे इसमें, और परीक्षा हुई और उसी दिन प्रश्न पत्र लीक हो गया। हालांकि उससे कुछ ही दिन पहले बीपीएससी ने शिक्षकों की बहाली को लेकर एक परीक्षा आयोजित की थी और काफ़ी बेहतर तरीके से उसे संभाला था। कहीं से कोई प्रश्न पत्र लीक होने की खबर नहीं आई, कोई प्रश्न पत्र वायरल नहीं हुआ। लेकिन उसके कुछ ही दिन बाद ये सिपाही भर्ती की परीक्षा हुई और उसमें तमाम वो तमाम चीज़ें हुई जो जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। और तो और एसके सिंघल साहब ने 2 अक्टूबर तक को भी यही कहा कि प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ है। हालांकि 3 अक्टूबर को आर्थिक अपराध इकाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि प्रश्न पत्र लीक हुए हैं और उसने जांच शुरू कर दी। और जांच जो चल रही है उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं।
आप ये कहें कि चौहत्तर से ज़्यादा केस तो उसी समय दर्ज हो गए थे, 150 से ज़्यादा स्कॉलर और अभ्यर्थी गिरफ्तार हुए थे जो कि प्रश्न पत्र का इधर उधर कर रहे थे। लेकिन मूल सवाल उस समय भी था यही कि आप ठीक है, आप स्कॉलर को गिरफ्तार कर रहे हैं, आप जो अभ्यर्थी हैं उनको गिरफ्तार कर रहे हैं जिनके पास मोबाइल टू मोबाइल वो प्रश्न पहुंचा, लेकिन ये लीक कहां से हुआ, इसकी शुरुआत कहां से हुई, इसका किंगपिन कौन है, ये अभी तक खुलकर सामने आया नहीं है। लेकिन ये अध्यक्ष को जो हटाया गया है तो ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि जांच में कुछ ऐसी चीजें सामने आई हैं जो जांच कर रही है टीम, उसमें एसके सिंघल को बचाना नामुमकिन रहा होगा, तभी इस तरह के फैसले सरकार के द्वारा लिए गए हैं। और ये हम, मैं कह सकता हूं दावे के साथ कि खबर ये भी है कि जिसको प्रश्न पत्र के लिए, जिस प्रेस को दिया गया था छापने के लिए प्रश्न पत्र, वो पहले से ही ब्लैक लिस्टेड है। बताइए, जिसको आप पहले से ही सरकार ने ब्लैक लिस्टेड किया उसको देने की क्या जरूरत थी, तो देने वाला कौन है? इस तरह की बातें आ रही हैं। तो बहुत सारी चीजें जो हैं वो, वो सामने आ रही हैं और इनको हटाने का मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई बड़ा इन्वॉल्वमेंट है। क्या आर्थिक अपराध इकाई इनको, इनसे पूछताछ करेगी, इनको गिरफ्तार करेगी, क्या करेगी ये तो समय बताएगा, लेकिन कुछ ना कुछ ठोस सबूत। देखिए, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो जब बड़े लोगों की जब जांच होती है तो कोई छोटे-मोटे सबूतों के आधार पर नहीं होती है, उसके लिए ग्यारह चरण की जांच की जाती है और अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग एंगल से उसकी जांच होती है। उसमें अगर कोई सबूत निखर कर सामने आता है, पुख्ता सबूत, पक्का सबूत, तब जाकर ऐसे फैसले ले होते हैं। तो एसके सिंघल के बारे में उन्होंने क्यों हटाया गया, इसके बारे में आर्थिक अपराध इकाई अभी कुछ बोल नहीं रही है, लेकिन जहां तक मुझे जानकारी है कि ये रिपोर्ट सीएमओ में है और सीएमओ ने ये फैसला लिया है, मुख्यमंत्री सचिवालय ने उनको हटाने का, तो निश्चित तौर पर कोई गंभीर मामला है। और आगे अब देखिए इसमें क्या-क्या खुलासे होते हैं। देखिए कितनी बड़ी बात है कि आप बिहार के डीजीपी के पद से आप रिटायर होते हैं सम्मानजनक तरीके से, हालांकि कुछ कंट्रोवर्सी हुई जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन उसके बाद भी आप इस तरह की गतिविधियों में पाए जाते हैं तो ये वाकई विश्वास खोने वाली बात है। सिपाही भर्ती के लिए जो बिहार के बच्चे हैं वो कई कई सालों से लगातार सुबह चार बजे आप उठ जाइए गांव में तो आपको पगडंडियों पे, सड़कों पे जो अभ्यर्थी हैं वो दौड़ते हुए दिखाई दे जाएंगे सुबह चार बजे। और उसके बाद इस तरह की परिस्थिति बनती है तो जो सक्षम अभ्यर्थी होते हैं, जो जेन्युइन हैं, जो चाहते हैं, उनको कितनी तकलीफ होती होगी इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। अब ये परीक्षा कब होगी इसकी कोई चर्चा भी नहीं है, अभी अभी कोई उम्मीद भी नहीं लगाई जा रही है। तो निश्चित तौर पर इस तरह की जो बातें होती हैं, हालांकि देखिए अखबारों में बड़ा छोटा-छोटा ये छपा हुआ है कि हटाया गया, हटाया, क्यों हटाया गया, क्या वजह है, ये जानने की हमने यहाँ कोशिश की है। उम्मीद है कि आप, आपको भी कोई जानकारी अगर हो तो आप हमें शेयर कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।